Welcome back. आज के इस वीडियो में हम लोग BCA Revised Term-End Examination June 2021 BCA 012 Basic Mathematics के क्वेश्चन नंबर 4 बी को डिस्कस करने वाले हैं, जो कि आपसे क्या कह रहा है, if x is equals to a plus b, y is equals to a omega plus b omega square and z equals to a omega square plus b omega, ठीक है। और ओमेगा क्या है वो भी बता दिया गया आपको, where omega is a cube root of unity and omega not equals to 1, ठीक है। और आपको शो क्या करना है, show that x y z is equals to a cube plus b cube, ठीक है। तो आपको ये प्रूव करना है कि एक्स वाई जेड की वैल्यू जो है वो a cube plus b cube है, ठीक है। तो हमें जो दिया गया है प्रूव करने के लिए, ठीक है, prove that x y z is equals to a cube plus b cube, हमें ये प्रूव करना है, ठीक है। और हमें दिया क्या है, गिवन क्या है, गिवन है हमें x is equals to a plus b, ठीक है, और y is equals to a omega plus b omega square and z equals to a omega square plus b omega, ठीक है। ये हमें दिया गया है। अब हमें क्या करना होगा, लेफ्ट हैंड साइड लेके एक्स वाई जेड की वैल्यू पुट करनी होगी, ठीक है। तो हमने यहाँ पे क्या किया, लेफ्ट हैंड साइड लिखा एक्स वाई जेड, ठीक है। अब एक्स की वैल्यू कितनी है, ए प्लस बी, वो हमने पुट कर ली, इंटू वाई की value a omega plus b omega square, ठीक है, और into a omega square plus b omega, ठीक है। तो देखिए, इसको सॉल्व करने से पहले हम आपको इसके बारे में बता दें कि अगर मान लीजिए आपके मल्टीप्लिकेशन में ओमेगा क्यूब आता है तो उसकी वैल्यू 1 होगी, ठीक है। और दूसरी चीज़ 1 plus omega plus omega square, इसकी वैल्यू 0 होगी, ठीक है। तो ये तो दो चीज़ें आपको याद ही रखनी है, है ना, जैसा कि हम लोगों ने पिछले क्वेश्चन में भी देखा था, ठीक है। तो ये काम आपको करना है। तो हम क्या कर रहे हैं यहाँ पर, ए प्लस बी को अभी ऐसे ही लिखा रहने देते हैं, ठीक है।
और यहाँ पर हम क्या कर रहे हैं, इस ए ओमेगा स्क्वायर से इस ए ओमेगा में मल्टीप्लाई करते हैं, ठीक है। तो ए और ए, ए स्क्वायर हो जाएगा आपका, ओमेगा क्यूब हो जाएगा, ठीक है, प्लस फिर इसका मल्टीप्लाई करेंगे तो आ जाएगा ए बी ओमेगा की पावर फोर, ठीक है। तो हम यहाँ पर क्या लिख दे रहे हैं, ओमेगा क्यूब ओमेगा, ठीक है, समझ रहे हैं। हमने ओमेगा की पावर फोर ना लिख के ओमेगा क्यूब इंटू ओमेगा लिख दिया। आप एक साथ ना लिखें, आप अलग अलग लिखें, ठीक है। तो हम यहाँ पर शॉर्ट करने के लिए आपको बता रहे हैं कि हमने ओमेगा की पावर फोर को ओमेगा क्यूब इंटू ओमेगा लिख दिया। क्यों? क्योंकि हमें पता है ओमेगा क्यूब की वैल्यू क्या होती है, वन, ठीक है। फिर अब इससे पूरी इक्वेशन में मल्टीप्लाई हो गया, अब बी ओमेगा का इसमें मल्टीप्लाई कर दीजिए तो क्या आ जाएगा, ए बी, ठीक है, ए बी ओमेगा स्क्वायर, है ना। और फिर इसका इसमें मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आ जाएगा, plus B square omega cube, है ना। देखिए बी स्क्वायर ओमेगा क्यूब। अब इसको ए प्लस बी लिखा रहने दीजिए, और देखिए ओमेगा क्यूब की जगह क्या आ जाएगा, वन, तो यहाँ पर आ गया आपका ए स्क्वायर प्लस यहाँ पर क्या आ जाएगा, ए बी ओमेगा, ठीक है, ए बी ओमेगा, क्योंकि ओमेगा क्यूब क्या हो गया, one, hmm, plus A B omega square, ठीक है। और यहाँ पर क्या आ रहा है, बी स्क्वायर ओमेगा क्यूब आ रहा है, तो यहाँ पर क्या रह जाएगा, प्लस बी स्क्वायर, ठीक है, ये हो जाएगा आपका। क्यों? क्योंकि because omega cube is equal to one होता है, ठीक है, हम पहले ही बता चुके हैं। आप अगर ना लिखा होता तो आप यहाँ पर बिकॉज करके लिख सकते थे, ठीक है। अब देखिए, अब आप देख रहे होंगे कि यहाँ पर ए बी है और यहाँ पर ए बी है, तो क्या कॉमन आ जाएगा इसमें, ए बी, है ना। तो यहाँ पर आपका ए प्लस बी हो गया और ये आपका ए स्क्वायर हो गया प्लस ए बी आपने कॉमन ले लिया, अंदर कितना बचा, ओमेगा प्लस ओमेगा स्क्वायर, ठीक है, प्लस बी स्क्वायर, ठीक है ना। अब देखिए, अब आपको पता है कि one plus omega plus omega square बराबर क्या होता है, ज़ीरो, ठीक है। तो यहाँ से आप क्या लिख सकते हैं, ओमेगा प्लस ओमेगा स्क्वायर बराबर माइनस वन, है ना। तो आप इसकी जगह माइनस वन लिख सकते हैं, इस पूरे की जगह लिख सकते हैं, is equals to A plus B A square, है ना। चाहे तो आप बी स्क्वायर को पहले लिख लीजिए, बी स्क्वायर और इसकी जगह क्या आ जाएगा, माइनस ए बी, ठीक है। तो अब बताइए ये किसका फॉर्मूला होता है, A cube plus B cube का, है ना। तो ये बराबर हो गया A cube plus B cube, यानी कि यही आपकी राइट हैंड साइड है।
Hence proved. I think आपको प्रॉब्लम क्लियर हो गई होगी। अगर आपको फिर भी कोई डाउट है तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं। साथ ही साथ आप हमें कमेंट करके बताइएगा कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूलें ताकि आपको नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। Thank you.